हाँ जी, गुड इवनिंग, राम राम, नमस्ते, कैसे हैं आप सभी? गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? बच्चों रात के पौने दस हो गए हैं और आपकी क्लास का टाइम हो गया है, लेकिन कुलदीप सर आज बंक पे है। बंक पे है का मीनिंग है कुलदीप सर आज बाहर है। बेसिकली कुलदीप सर किसी अर्जेंट काम से आउट ऑफ सिटी गए थे। उम्मीद यही थी कि वो रिटर्न हो जाएंगे, लेकिन तेज बारिश होने के कारण वो थोड़ा सा लेट हो जाएंगे। लेकिन तुम्हारी कंटिन्यूटी ना टूटे इसके लिए कुलदीप सर ने मुझे फ़ोन करके इंस्ट्रक्ट कर दिया है कि जो आपकी प्रैक्टिस क्लास है, जो दस पंद्रह क्वेश्चंस आप डेली करते हैं, आज उनको एक बार मेरे साथ में कर लेते हैं। मुझे मालूम है यार, सर जब पढ़ाते हैं मैं अक्सर देखता हूं तुम फटाफट आंसर दे देते हो, तो यार जल्दी से आ जाओ, जल्दी से एक बार सेशन को शेयर कर दो। कुछ सिंपल से क्वेश्चंस हैं, कुलदीप सर ने आपके लिए छाटे हैं, उन क्वेश्चंस को एक बार आप देखते हैं कैसे बनाना है। तो आ जाओ बच्चों, जल्दी से एक बार जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए। दस क्वेश्चन जो हम हमारे रोज के डेली करने वाले हैं, उन्हीं क्वेश्चंस की हम बात करेंगे। आ जाओ भाई जल्दी से देखना जी, पहला क्वेश्चन आपके पास क्या है। तो एक काम करो ना यार, हाँ जी good evening, good evening, Ram Ram, नमस्ते भाई, नमस्ते। एक काम करो ना, क्वेश्चन तुम्हारे सामने है, जल्दी से एक बार मेरे को आंसर बता दो, क्या आंसर लगता है। शाबाश, ट्राई जरूर करे, हर बच्चा ट्राई जरूर करेगा जी। क्वेश्चन आपके सामने है, एक बार ट्राई जरूर करो, गलत हो जाएगा कोई बात नहीं, पेपर में कॉन्फिडेंस तो चाहिए अटेम्प्ट करने का कि हाँ यार दो नंबर मिलेगा या माइनस में जाएगा, वो कॉन्फिडेंस ऐसे सेशन से ही आ सकता है। तो जल्दी से एक बार ट्राई करो, और जो बच्चे नहीं आए वो एक बार जल्दी से, जो आपके फ्रेंड्स नहीं आए उनको ये वीडियो जल्दी से शेयर करो। आपका, आपकी पढ़ाई नहीं टूटनी चाहिए, आपकी कंटिन्यूटी खराब नहीं होनी चाहिए, इसलिए क्लास दी जा रही है। कुलदीप सर आएंगे तो सर ही सेंटर, लेकिन थोड़ा सा लेट हो जाएंगे। तो बेसिकली मैं आपके साथ इन क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाला हूं। बच्चों पहला क्वेश्चन जी, कीजिए कोशिश। क्वेश्चन कहता है hardly I began to speak when I was interrupted. यार कुछ समझ में आ रहा है क्या? कह रहे मैंने मुश्किल से बोलना शुरू ही किया था जब मुझे क्या कर दिया गया, रोक दिया गया। बच्चों सीखने वाली बात इसमें यह है यार, कॉन्सेप्ट इसमें सिंपल सा है। पहली बात, मीनिंग बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है, मीनिंग ना बने कोई बात नहीं। तो फटाफट देखते हैं यार चेक क्या करना है। मुझे वर्ड दिखाई दिया यार हार्डली। क्या वर्ड दिखा बच्चों? हार्डली। आप सबको पता है हार्डली के पीछे एल वाई लगा है, और यार हार्डली की जो पार्ट ऑफ स्पीच है ना बच्चों, हार्डली के पीछे एल वाई लगा हुआ है, और हार्डली की जो पार्ट ऑफ स्पीच है, एक सेकंड यार कलर विजिबल देख लेते हैं, कहीं ऐसा ना हो कलर विजिबल ना हो। हार्डली की बच्चों जो पार्ट ऑफ स्पीच है इसके सामने, इसके पीछे एल वाई लगा हुआ है, तो हार्डली एक एडवर्ब है, और हार्डली ना एक नेगेटिव वर्ड है। जैसे मैंने बोला ही हार्डली कम्स हेयर, मैंने क्या बोला आपके सामने, मैंने बोला ही हार्डली कम्स हेयर, वो मुश्किल से ही यहां पर आता है। ही हार्डली कम्स here. तो बच्चों इसका मीनिंग है वो मुश्किल से यहाँ पे आता है, यानी कभी एक आध बार आया तो आया, अदरवाइज वो यहाँ पे आने वाला नहीं है। तो बच्चों आपको पता है हार्डली एक नेगेटिव वर्ड है यार, नेगेटिव एडवर्ब है। और यार नेगेटिव एडवर्ब से अगर कभी सेंटेंस की स्टार्टिंग हो, अरे अब तो बताओ आंसर, सर ने सिखाया है ना, सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है subject plus helping verb plus में मेन वर्ब, आगे जो कुछ मर्जी आए। लेकिन यार अगर कभी सेंटेंस नेगेटिव एडवर्ब से स्टार्ट कर दिया जाए, बच्चों आगे जो मर्जी आए, लेकिन अगर कभी सेंटेंस की स्टार्टिंग आप कहां से कर दें यार, नेगेटिव एडवर्ब से कर दें, तो ऐसे सेंटेंसेस में बच्चों इन्वर्जन हो जाया करता है। ऐसे सेंटेंसेस में क्या करना पड़ता है अपने को, इन्वर्जन करना पड़ता है। इन्वर्जन का सिंपल सा मीनिंग, हेल्पिंग वर्ब किससे पहले आए, सब्जेक्ट से पहले आए। तो भाई साहब देखें क्या एक बारी, हार्डली एक एडवर्ब दिखा दी, आए इसने सब्जेक्ट दिखा दिया और इसने ना बिगुन लिख दिया, यहां से भी समझ जाते यार, begin began begun, V one V two V three. तो यार ये तो इसने वी थ्री दे दी, अकेली वी थ्री तो आ ही नहीं सकती थी। इसका मीनिंग क्या है जी, इसका मीनिंग है कि भाई साहब यहाँ वी थ्री नहीं, यहाँ वी थ्री को कोई हेल्पिंग वर्ब भी दो। हेल्पिंग वर्ब क्या दे यार, हेल्पिंग वर्ब इसको दे दो ना, हेड नाम की हेल्पिंग वर्ब दे दो। तो आप क्या करो बच्चों, आप यहाँ पे एक हेड नाम की हेल्पिंग वर्ब लगा दो। Hardly had I begun to speak when I was interrupted. अब हेड सब्जेक्ट और क्या आ गई रे, वर्ब की थर्ड फॉर्म आ गई बच्चों। और एक बात सीखने वाली ये भी है, सीखनी ही चाहिए, हार्डली के साथ में व्हेन का पेयर होता है। एक बात सीखने वाली ये भी है जी कि हार्डली के साथ में हम यूज करते हैं जो कंजंक्शन, वो पेयर में यूज होती है, व्हेन का पेयर हुआ करता है। तो तुम जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ स्कार्सली के साथ कौन सी कंजंक्शन का पेयर होता है। कुछ कंजंक्शन की पेयर होती है ना, नॉट ओनली बट ऑल्सो, तो हार्डली के साथ तो यार व्हेन है। अब तुम मुझे बताओ जल्दी से स्कार्सली के साथ क्या है। क्वेश्चन क्लियर है बच्चों, नेगेटिव एडवर्ब से सेंटेंस की स्टार्टिंग की गई है। जब कभी नेगेटिव एडवर्ब से सेंटेंस की स्टार्टिंग हो तो इन्वर्जन हो। इन्वर्जन का मीनिंग हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से पहले आए, तो भाई साहब इसने तो हेल्पिंग वर्ब ही नहीं लगाई, तो आपा ने हेल्पिंग वर्ब इसको दे दी, आपा ने क्या दे दिया, हेड दे दिया। अब हमारा सेंटेंस ठीक हो गया। सब्जेक्ट से पहले हेड लगा दो, सेंटेंस बिल्कुल ठीक हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन फिर तुम्हारा इंतजार कर रहा है, जल्दी से जल्दी से जवाब दे दीजिए। अगला क्वेश्चन फिर से आपका इंतजार कर रहा है बच्चों। No sooner had I arrived than they all started to argue. आपको एक बात पता है क्या यार, नो सूनर फिर से एक नेगेटिव वर्ड है। जल्दी बताओ रे, नो सूनर खुद से एक कौन सा वर्ड है बच्चों, नेगेटिव वर्ड है। अभी अभी तो पढ़ा हमने, पढ़ा है क्लासेस में ये नेगेटिव वर्ड अगर स्टार्टिंग में आ जाए, सेंटेंस की स्टार्टिंग अगर नेगेटिव से हो जाए तो आप क्या लगाते हैं बच्चों, आप इन्वर्जन करते हैं। कोशिश कीजिए कमेंट बॉक्स में, शाबाश। पहले का सही आंसर दिया था कुछ बच्चों ने, दूसरे की भी कोशिश करो यार। नेगेटिव वर्ड दे रखा है, आई नाम का एक सब्जेक्ट दे रखा है, अराइव्ड अपने को पता लग गया, वर्ब की थर्ड फॉर्म डाल रखी है और इसने तो हेल्पिंग वर्ब डाल ही रखी है। इसका मीनिंग मेरे हिसाब में तो सेंटेंस सही है यार।
तुम्हें कोई एरर नजर आता है क्या? मेरे हिसाब में तो सेंटेंस सही है, जल्दी से बताओ तुम्हें कोई एरर नजर आया कि नहीं आया? अरे राजा एरर साफ साफ सीधा सीधा लिखा हुआ है, तुम्हें क्यों नजर नहीं आया? हाँ जी शाबाश, कोशिश कीजिए जी, जवाब दिया जा रहा है, एक दो बच्चे कोशिश कर रहे हैं। तो बच्चों क्या है एरर? एरर यार सिंपल सा तो है बच्चे, नो सूनर के साथ में देन का पेयर होता है, टी एच ए एन वाले देन का पेयर होता है। नो सूनर के साथ में इस टी एच ए एन का पेयर होता है, इस देन का पेयर नहीं होता जी। ये देन तो एडवर्ब होती है, इसको तो हटा दो, ये देन कंजंक्शन का काम करती है। तो टी एच ई एन लगा रखा था, ये देन नहीं, टी एच ए एन चाहिए। नो सूनर के साथ देन का क्या होता है, पेयर होता है। बच्चों जल्दी से फटाफट से तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Basanti is not as wiser as Gabbar. Basanti इतनी होशियार नहीं है जितना कौन होशियार है जी, गब्बर। जल्दी से बताओ, जल्दी से जल्दी से बताइए, एज और एज से रिलेटेड आपने कुछ पढ़ा है क्या? हम एडजेक्टिव में कुछ अक्सर पढ़ते हैं एज एज से रिलेटेड। और बेटा ग्यारहवीं बारहवीं क्लास में स्कूल में, हाँ जी शाबाश, सिमलीज, ग्यारहवीं बारहवीं क्लास में स्कूल में सिमिलीज पढ़ाई जाती हैं जब दो चीजों में सिमिलैरिटी शो करनी होती है। तो ये क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं बसंती उतनी होशियार नहीं है जितना होशियार कौन है, गब्बर है। यार एक बात बताना, मैं खुद बोल रहा हूं सिमिलैरिटी, बेटा सिमिलैरिटी का मीनिंग है दो चीजें इक्वल है, A is equal to B है, है ना, दोनों इक्वल है तो सिमिलैरिटी है, ए बी से बड़ा है, अब कंपैरेटिव डिग्री है। तो यार सिमिलैरिटी दिखानी है, आपने पढ़ी है ना ये बात, हर बच्चा ये बात तो जानता है ना, एडजेक्टिव की तीन डिग्री है, पॉजिटिव और कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री। तो राजा जब सिमिलैरिटी दिखा रहा है तो मेरे भाई मित्र दोस्त बंधु, जब सिमिलैरिटी दिखा रहा है तो भाई फिर तू क्यों यहां पे कंपैरेटिव डिग्री लगा रहा है? एज एज सिमिलैरिटी दिखाता है, कोई कंपैरिजन नहीं करना होता। तो बेटा यहां एज एज के बीच में हमेशा पॉजिटिव डिग्री लिखी जाती है। किसकी पॉजिटिव डिग्री लिखी जाती है रे? एडजेक्टिव या एडवर्ब की। किसकी? एडजेक्टिव या एडवर्ब की। तो यार वाइज वाइजर वाइजेस्ट, तो भाई साहब आर हटा दीजिए, कंपैरेटिव डिग्री हटा दीजिए, इसको क्या बना दीजिए आप, इसको आप पॉजिटिव डिग्री बना दीजिए। समझे या नहीं समझे मोहन प्यारे? एज एज सिमिली को डिनोट करता है, सिमिली का मीनिंग दो चीजें सिमिलर है तो बीच में पॉजिटिव डिग्री होनी चाहिए एडजेक्टिव की, ठीक है जी। तो Basanti is as, Basanti is not as wise as Gabbar. चलिए जी, The boy is braver than honest. फिर से एडजेक्टिव का क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी से जवाब दीजिए। फिर से एडजेक्टिव का क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन के ऊपर है जी। This boy is braver than honest. तो भाई साहब लड़के में दो क्वालिटीज हो सकती है क्या? बिल्कुल हो सकती है यार, लड़का ब्रेव भी हो सकता है और ऑनेस्ट भी हो सकता है। तो बच्चों देखना, ये कह रहा है कि ये लड़का ब्रेव और ऑनेस्ट, इसमें दो क्वालिटी है। मान लो यार ये अपना एक पर्सन है, यहाँ एक भाई साहब आप फटाफट से ड्रॉ कर लेते हैं, यही भाई साहब हमारे ब्रेव हैं और यही भाई साहब हमारे ऑनेस्ट हैं। बेटा एक बात बताओ, जल्दी से बताओ, कंपैरेटिव डिग्री कब यूज करते हो? हाँ, कमेंट बॉक्स में जल्दी से जवाब दीजिए, कंपैरेटिव डिग्री कब यूज करते हैं साथियों? कंपैरेटिव डिग्री जब यूज करते हैं जब आप तुलना करते हैं किसी और से। बेटा यहां तो एक ही बंदा है, बंदा एक ही है, तो बंदा एक ही है, एक ही बंदे की दो क्वालिटीज का जिक्र हो रहा है। जो ही है वही ब्रेव है, वही ऑनेस्ट है। बस पता क्या लग रहा है, पता ये लग रहा है कि बहादुर ज्यादा है, ईमानदार थोड़ा सा कम भी हो सकता है, लेकिन बहादुरी में लड़के के कोई भी कमी नहीं है, बिल्कुल कोई कमी नहीं है। ही की वाइफ ने बोला, कहती बर्तन साफ कर दो, कहता नहीं करता। तो बहादुरी में तो इसके कोई कमी नहीं है कि इसने मना कर दिया कि भाई नहीं करता, बिल्कुल नहीं करता जी। तो ब्रेव जरूर है, ऑनेस्ट थोड़ा सा कम हो सकता है। तो बेटा एक बात समझना, एक व्यक्ति की दो क्वालिटीज है, ब्रेव भी यही है, ऑनेस्ट भी यही है। जब ऐसा कंपैरिजन होना राजा, तो कंपैरेटिव डिग्री लगाने की आवश्यकता नहीं है भाई साहब। तो कंपैरेटिव डिग्री ना लगा के आप यहां मोर लिख दिया करते हो, मोर प्लस पॉजिटिव डिग्री आती है जब कभी भी आप एक ही व्यक्ति की दो क्वालिटीज का जिक्र करते हो। ही की तुलना किसी और से करनी है, ही ने तो कह दिया, कहता नहीं साफ करता मैं बर्तन, लेकिन ही के पापा जी नहीं कह पाते, वो कहते अभी करता हूं जी। तो ही की तुलना अपने पापा से करनी है तो तो कंपैरेटिव डिग्री आ जाए, लेकिन ही के अंदर ही दो क्वालिटी है, ही ही ब्रेव है बच्चों और ही ही क्या है, ऑनेस्ट है। तो भाई साहब जब एक व्यक्ति की दो क्वालिटीज हैं तो पॉजिटिव डिग्री लिखो, एक व्यक्ति की दो क्वालिटीज है और ये बताना हो कोई ज्यादा है कोई कम है, तो पॉजिटिव डिग्री लिखो मोर लगा के। तो बेटा मोर प्लस पॉजिटिव डिग्री आनी चाहिए थी, देख मैंने लिख दिया this boy is more brave than honest. लड़का बहादुर ज्यादा है, ईमानदार हो सकता है थोड़ा सा कम भी हो। अगला क्वेश्चन जल्दी से जवाब दीजिए, जल्दी से, जल्दी से जवाब दे दीजिए भाई, जल्दी से। शाबाश। Both Gabbar as well as Basanti went for a movie. राजा दो लोग गए हैं, एक तो गया है गब्बर, एक गया है, एक तो गया है गब्बर, एक गई है बसंती। देख रहे हो तुम, देख रहे हो कितना कलयुग है।
बेचारा जय वीरू लड़ाई लड़े जा रहे हैं और बसंती गई गब्बर के साथ मूवी देखने। तो एक बसंती गई है और एक गब्बर गया है, दो लोग गए हैं राजा मूवी देखने के लिए। सीखने वाली बात क्या निकलती है नन्हे नन्हे बालकों, सीखने वाली बात यह है यार, बोथ के साथ एज वेल एज की आवश्यकता नहीं है, बोथ के साथ तो बच्चों पेयर होता है एंड का। बोथ राम एंड श्याम कैसे यूज होता है? बोथ राम एंड श्याम। तो बोथ के साथ एंड का पेयर होता है, बोथ के साथ एज वेल एज की कोई गेम नहीं बनती। Both Ram and Shyam are my best friends, दोनों ही मेरे अच्छे दोस्त हैं, आर माय गुड फ्रेंड्स बोल सकता हूं मैं। तो भाई साहब बोथ के साथ एंड आए, एज वेल एज ना आए। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का क्वेश्चन है, सिंपल सा जी। अगला बताइए, she was angry on me because I had not invited her to the party. वो मुझसे गुस्सा थी, वो मुझसे नाराज थी क्योंकि मैंने उसे किस में इनवाइट नहीं किया, पार्टी में इनवाइट नहीं किया। तो शी मुझसे क्या हो गई जी, खफा हो गई। बता दो यार, बता दो यार, कोई क्वेश्चन है क्या ये? देखते ही आंसर लगा सकते हो जल्दी से, फटाक से, नेक्स्ट करने से पहले आपका आंसर आ जाना चाहिए। शाबाश, कीजिए ट्राई यार, कोई क्वेश्चन थोड़ी है, देखते ही आंसर लगा सकते हैं। She was angry on me because I had not invited her to the party. तो बेटा एक बात समझना रे, एंग्री ऑन मत लगाना यार, तुम एंग्री विद लगा देना। एंग्री विद यूज होता है जब आप किसी व्यक्ति से नाराज हो। तो बसंती भी गब्बर से नाराज थी, बसंती भी किससे नाराज हुई थी? गब्बर से नाराज हुई थी। तो किसी पर्सन से नाराज हैं आप तो आप लिखिए angry with someone, I am angry with you, the boss is angry with you, boss आपसे गुस्सा है। और किसी मुद्दे पर, किसी टॉपिक पे, किसी चीज पे आप नाराज हो तो भाई साहब आप क्या लगा देना रे, angry on something. The boss is angry on your habit of delaying the work. Boss तुझसे गुस्सा नहीं है, काम को टालने की जो तेरी हैबिट है ना, उससे बॉस क्या है, खफा है। तो भाई पर्सन है ना, अगर किसी पर्सन के साथ नाराजगी है तो आप क्या यूज कर देना, एंग्री विद। और किसी चीज के ऊपर आप खफा हो तो उस चीज के बारे में बताना, समथिंग हो तो आप क्या यूज करना, एंग्री ऑन। डन है जी, डन है राजा, जल्दी बताओ रे। हाँ जी, since I was ill so I could not come. जल्दी से जवाब दे दो, जल्दी से। कुलदीप सर नहीं चाहते हैं क्वेश्चन, कुलदीप सर ने कहा था यही क्वेश्चन उठाना जी। देखते हैं बच्चे कितने होशियार हैं हमारे, जल्दी से देखते हैं जी। Since I was ill so I could not come. बेटा एक बात बता यार मेरे को, सिंस क्या बताता है?
रीजन कारण बताता है और सो रिजल्ट बताता है। तो यार दो दो चीजें एक साथ क्यों बता रहे हो? कह रहे क्योंकि मैं बीमार था इसलिए मैं नहीं आया। तो भाई एक बोलो मैं बीमार था इसलिए नहीं आया। तो यार रीजन और रिजल्ट एक साथ में मत बताओ ना, सिर्फ रीजन बता दो, फिर रिजल्ट की आवश्यकता ही नहीं है बेटा। जब तुमने रीजन बता दिया तो फिर रिजल्ट की क्या आवश्यकता है? बस छूट गई थी, मैं लेट हो गया, दैट्स इट। तो यार इस सिंस ने तो क्या बता दिया, सिंस ने तो बेटा रीजन बता दिया, सो रिजल्ट बता रहा है, दो कंजंक्शन की आवश्यकता ही नहीं है, एक कंजंक्शन ही बता रही है यार। आई सब्जेक्ट है, could not come, could helping verb, come main verb, I फिर से सब्जेक्ट, वॉज आपकी मेन वर्ब। तो मोहन प्यारे ओ नाथ हमारे, since I was ill I could not come, बस यहाँ एक कॉमा चिपका दो, बस यहाँ एक कॉमा चिपका दो, since I was ill I could not come, मैं बीमार था मैं नहीं आया। चलो भाई अगले क्वेश्चन की तरफ, जल्दी कर दो जल्दी, इतनी देर के क्वेश्चन है ही नहीं यार, इतनी देर के क्वेश्चन है ही नहीं जितनी देर आपा लगा रहे हैं, जल्दी से बतला दो question. She was in the kitchen when the thief entered into her house. वो किचन में थी जब चोर घर में घुसा। यार कितनी ही बार, अरे बता दो अब तो, शाबाश, कोशिश कीजिए क्या लिखा हुआ है, जल्दी बताओ। एंटर इनटू आता है क्या? एंटर इनटू, हाँ या ना? अरे मेरे भाई दोस्त मित्र बंधु, जब किसी प्लेस की बात हो ना तो एंटर इनटू नहीं आता, बल्कि कोई इनटेंजिबल चीज हो जिसको तुम देख नहीं सकते, जिसको छू नहीं सकते, उसके साथ एंटर इनटू आता है। दो लोग सड़क पे लड़ाई लड़ रहे हैं, आपने देखा, पहले तो तुम मजे ले रहे थे, थोड़ी देर में तुमने देखा जो पिट रहा है, अबे ये तो मेरे ही चाचा जी हैं, मार ज्यादा पड़ गई थी तो पहचान में देरी से आए, तो तुम भी बीच में कूद गए कि बोले यार तू अकेला इसको क्यों मार रहा है, मैं भी इसको मारूंगा, हम काफी टाइम से इससे गुस्सा है, तो तुम भी जुट गए भाई। तो उस लड़ाई को तुम देख थोड़ी सकते हो, वो तो एक्शंस ऑफ बॉडी है। तो एंटर इनटू आर्ग्यूमेंट हो सकता है, एंटर इनटू एग्रीमेंट हो सकता है, एंटर इनटू फाइट हो सकता है, लेकिन बच्चे एंटर इनटू हाउस नहीं हो सकता क्योंकि ये कोई प्लेस है, तो इसको काट दिया जाए। She was in the kitchen when the thief entered her house. वो रसोई में थी, वो दो मिनट में मैगी बना रही थी जब चोर भैया बोले डिंग डोंग हम पहुंच गए। While they were returning from school, a person attacked on them with a knife. भाई साहब जब वो आ रहे थे ना स्कूल से, तो एक बंदे ने उन पे फटाक से हमला कर दिया। While they were returning from home, a person attacked whom? बेटा किसको अटैक किया पर्सन ने? देम को अटैक किया। तो यार जब हुम का आंसर आ रहा है, while they were returning from school, a person attacked whom, आप बोले देम। तो जब यार हुम का आंसर आ रहा है, इसका मतलब इस अटैक वर्ब को यहां पे क्या चाहिए रे? ऑब्जेक्ट चाहिए ही चाहिए। बेटा जब इसको ऑब्जेक्ट चाहिए ही चाहिए तो इसके साथ ऑन लगा के क्यों अत्याचार कर रहे हो? काट दो यार इसको।
अटैक के साथ इस कॉन्टेक्स्ट में ऑन नहीं लगाना, नाउन होता तो लग जाता। The attacks on parliament were organised by Lashkar, तो वहाँ अटैक्स नाउन है तो नाउन अटैक्स ऑन पार्लियामेंट, तो अटैक्स और पार्लियामेंट को ऑन से जोड़ दिया। लेकिन मोहन प्यारे, जब अटैक वर्ब है तो बेटा किसको अटैक किया? ये ऐसी वर्ब है जिसको ऑब्जेक्ट चाहिए, यानी कि कैसी वर्ब है? ट्रांजिटिव वर्ब है। तो ट्रांजिटिव वर्ब के साथ उसका ऑब्जेक्ट डायरेक्टली लिखा जाए। अरे बालकों, ट्रांजिटिव के साथ उसका ऑब्जेक्ट डायरेक्टली लिखा जाए, प्रेपोजिशन चचा की कोई आवश्यकता नहीं है। तो प्रेपोजिशन को भगाओ, कहो इसको मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम, भगाओ इसको। While they were returning from school, a person attacked them with a knife. Done है ना बच्चों? देखना अगला जल्दी से। There appears to be very little understanding among the two brothers. कह रहे दोनों भाइयों के बीच में ना बहुत ही कम अंडरस्टैंडिंग है। वेरी लिटिल का मीनिंग वास्तव में नहीं है भाई, वास्तव में बहुत कम है। वेरी लिटिल का मीनिंग बहुत कम है, जितनी होनी चाहिए उतनी तो है ही नहीं। हाँ, वेरी लिटिल भी होता है। कुछ बच्चे कहेंगे sir ji little, a little, the little, very little क्यों नहीं है? वेरी लिटिल भी होता है। ए लिटिल में भी चीज कम है और वेरी लिटिल में चीज है और कम ही है वास्तव में। लिटिल में तो है ही नहीं, अगर यहाँ लिटिल लगा देता तो, तो अंडरस्टैंडिंग है ही नहीं। यहाँ अब है तो सही, लेकिन वास्तव में कम है। ए लिटिल से भी, ए लिटिल से भी थोड़ा सा कम है, तो भाई साहब वेरी लिटिल चिपका रखा है। यार दुविधा तो यहाँ है, लिटिल लिटिल में क्यों उलझ गए तुम लिटिल लिटिल वालों? दुविधा तो टू ब्रदर्स में है बच्चों। टू ब्रदर्स के साथ में अमंग की आवश्यकता है क्या रे? ओ मोहन प्यारे, दो के लिए तो अपन एक बात पड़ी हुई होगी, प्रेपोजिशन में आप क्या लगाते हैं? बिटवीन लगाते हैं। तो there appears to be very little understanding between the two brothers. जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, दो से दो के लिए आप बिटवीन लगाते हैं जी, दो से ज्यादा के लिए आप अमंग लगाते हैं। हाँ बच्चों, कई बार आप दो से ज्यादा के लिए भी बिटवीन का यूज कर लेते हैं। वो तब करते हैं जब मान लो तीन टीम है, दो एक साइड से खेल रही है और एक अकेली खेल रही है, ये दोनों मिलके खेल रहे हैं, दो टीम ये एक टीम ये, अगर दो ही टीम है तब तो बिटवीन कहना चाहिए। तीनों ही आपस में खेल रही है, ए बी सी, तीनों का ही मैच है, कोई किसी की साइड नहीं है, तो अमंग होना चाहिए। और मान लो मैं ग्रुप बना दूं, एक ये रहेगी, दो ये रहेगी, ये दोनों इकट्ठी एक साइड से खेल रही है, ये अकेली खेल रही है, अब भी बिटवीन लगा सकता हूं क्योंकि अब फाइनली तो दो पेयर बनाई दिए, एक इधर है और एक इधर है। ऐसे किसी कॉन्टेक्स्ट में आप बिटवीन भी चिपका दिया करते हैं। सीख रखा होगा तुमने सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में भी, प्रेपोजिशन में भी आप पढ़ते ही हैं। देखिए जी क्या कह रहे हैं, कह रहे Geeta does not usually wear a hat. Wear मत बोलना, वेयर बोलना इसको, वेयर ही है ये। Geeta Geeta does not usually wear a hat, बस but yesterday she had worn it. कह रहे गीता दीदी अक्सर तो टोपी नहीं पहनती थी, लेकिन कल उसने एक पहन रखी थी, कल एक पहन चुकी थी। अरे महाराज देख ले इसको, हेड वोन। और बेटा क्या लिख रखा है? यस्टरडे। बच्चे यस्टरडे कैसा टाइम है? जल्दी बोलो रे, पास्ट का टाइम है। पास्ट के टाइम में तो यार हमने सीखा है we to आनी चाहिए। पास्ट के टाइम में बेटा हेड प्लस वी थ्री की आवश्यकता क्या है? हेड प्लस वी थ्री तो हमने पढ़ा है, पास्ट परफेक्ट है। जब दो एक्शंस का ऑर्डर दिखाना हो, दोनों के दोनों एक्शन ही कब हो रखे हो, पास्ट के हो रखे हो, एक पहले हो रखा हो, एक सेकंड नंबर यानी बाद में हुआ हो, तो पहले वाले को आप पास्ट परफेक्ट में लिखते थे ना, और सेकंड वाले को आप किस में लिखते थे? पास्ट में। तो राजा पास्ट परफेक्ट जनरली तब यूज है जब दो एक्शंस हो। अभी मैं आपकी क्लास ले रहा हूं, कुलदीप सर आएंगे थोड़ी देर में, तो कुलदीप सर के आने से पहले मैं ये क्लास ले चुका हूंगा। या मैं बोलूं कल जब हम बैठ के बात करेंगे तो मैं कहूंगा जब तक सर आए थे तब तक तो मैं क्लास ले चुका था। तो दो काम पास्ट के हो गए ना, सर भी पास्ट में आए थे, मैंने क्लास भी पास्ट में ली थी। पहला काम क्या हुआ था? मैंने क्लास ले ली थी। तो भाई साहब जो काम भूतकाल में यानी पास्ट में पहले हो जाए उसको हेड प्लस वी थ्री कहते हैं। बड़े प्यार से आपने सीखा है। जब दो एक्शंस में ऑर्डर बताना हो और ये बताना जरूरी हो कौन सा पहले हुआ है कौन सा बाद में हुआ है, तो हेड प्लस वी थ्री और we to को पकड़ो। ये बताना ही नहीं कौन सा पहले कौन सा बाद में, खाली पास्ट है, तो मोहन प्यारे हेड प्लस वी थ्री क्या कर रहा है? We to आना चाहिए ना। ओ बच्चे हमारे, we to आना चाहिए ना जब एक ही एक्शन है। तो कह रहे वैसे तो टोपी नहीं पहनती लेकिन कल पहन रखी थी। ये पास्ट का टाइम है बेटा, ये पास्ट का एक ही तो एक्शन है, दूसरा एक्शन तो प्रेजेंट का है। तो जब पास्ट का एक ही एक्शन है तो हेड वोन की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। वोर, वेयर, वॉर, वॉन है ना, we to लगा दो राजा, we to, we to, शाबाश। वर्ब की सेकंड फॉर्म, क्योंकि बेटा टाइम फिनिश्ड है तो भैया वर्ब की सेकंड फॉर्म आनी चाहिए ना। The most happy marriage would be a union of a deaf man, deaf man and blind woman. शाबाश शाबाश। कह रहा है सबसे बढ़िया मोस्ट हैप्पी जो मैरिज है ना संसार में वो किसकी है? वो है जब आदमी तो बहरा हो, यानी उसकी वाइफ कुछ भी उसको कह रही हो तो उसको फर्क ज्यादा नहीं पड़ रहा क्योंकि भाई को सुनाई नहीं दे रहा, तो आदमी तो बहरा है और महिला कैसी है, ब्लाइंड है, यानी भाई साहब आराम से बैठ के फोन चला रहे हैं उसके सामने। कह रही क्या कर रहे हो? कह रहे कर क्या रहा हूं, तुझे निहार रहा हूं, बस यही तो जीवन है, और सामने फोन चला रहा है, तो कोई झगड़ा ही नहीं है। तो यार कह रहे जिंदगी में सबसे अच्छी शादी वो है जब आदमी बहरा हो और महिला अंधी हो। तो जब महिला अंधी है तो उसको दिखेगा नहीं कि पति देवता है या पति राक्षस है, दिखाई नहीं दे रहा। और आदमी बहरा है तो उसको पता नहीं चलेगा कि पत्नी आज गुस्से में कुछ कह रही है, कुछ कह भी रही है, शांत बैठी है। तो भाई साहब मोस्ट हैप्पी की क्या आवश्यकता है? हैप्पी काली नहीं जसता क्या, द हैप्पी मैरिज है यार। अरे कुछ तो आएगा मोहन प्यारे, जितनी भी शादियां हो रही है उनमें सबसे अच्छी ये है यार। तो हैप्पी एक एडजेक्टिव तो है, लेकिन मोस्ट की आवश्यकता क्यों है यार? हैप्पी की खुद की डिग्री है, पॉजिटिव डिग्री लगा रखी है, इसको काटो, यहां सुपरलेटिव डिग्री लगा दो। बेटा मोस्ट लगा के, आपने एक बात पढ़ी है, मोस्ट लगा के उन एडजेक्टिव्स को, उन एडजेक्टिव्स के साथ में मोस्ट लगता है जिनकी यार आप डिग्री नहीं बना सकते, है ना। जैसे आपने यूज किया मोस्ट ब्यूटीफुल, तो यार ब्यूटीफुल की कुछ नहीं बन सकती, ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुलर, ब्यूटीफुलेस्ट नहीं बन सकती भाई। मोस्ट ब्यूटीफुल तो यार तब आपा ने ब्यूटीफुल की कोई डिग्री नहीं है तो मोस्ट चिपका रखा है, लेकिन यार हैप्पी के पास तो अपनी डिग्री है, बिल्कुल है। हैप्पी, हैप्पियर, बोल दो जल्दी, हैप्पीएस्ट। तो राजा कह रहा है the happiest marriage would be, तो बेटा सबसे अच्छी सबसे खुशहाल जिंदगी तो वही है। तो ये मेंटोस जिंदगी है, बाकी आपा सबकी आम जिंदगी है जी। अगला, the more she gets the much she demands, the more she gets the much she demands. जल्दी बता दो यार, जल्दी बता दो, एडजेक्टिव का ही क्वेश्चन है। आप पढ़ते आए हैं A directly proportional to B, A inversely proportional to B. दो चीजें बेटा एक साथ में बढ़ती हैं, दो चीजें साथ साथ बढ़ती है, दो चीजें साथ साथ घटती है, एक बढ़ती है एक घटती है। ऐसा कंपैरिजन जो होता है उसका कुछ नाम शायद से क्लासेस में पढ़ा है, रिलेटिव कंपैरिजन। एक पुराना गाना है, मुझे याद आ गया अभी ये पढ़ाते हुए, इसमें यही गाना यूज है, मैं ये गाना ही गा के पढ़ाया करता हूं। जितना हम तुम्हें भूलना चाहें उतना तुम हमें याद आते हो। तो जितना भूलने की कोशिश उतना ही याद आ रहा है, जे भूलने की कोशिश नहीं करेगा तो याद भी नहीं आएगा। तो दो चीजें साथ साथ बढ़े या फिर दो चीजें साथ साथ घटे, या एक बढ़े एक तभी घटे, एक बढ़ रही है तो ही दूसरी घट रही है, एक घट रही है तो ही दूसरी बढ़ रही है। अगर एक को कुछ नहीं हो रहा तो दूसरे को भी कुछ नहीं हो रहा। जैसे जैसे पहाड़ पर चढ़ोगे वैसे वैसे ऑक्सीजन का लेवल कम होता जाएगा, तो अगर नहीं चढ़ोगे तो कम भी नहीं होएगा। तो ऐसे कंपैरिजंस रिलेटिव कंपैरिजंस होते हैं राजा। ऐसे कंपैरिजंस कैसे होते हैं, जल्दी नहीं बोल रहे, रिलेटिव कंपैरिजन होते हैं। रिलेटिव कंपैरिजन में आप ऐसा ही लिखते हैं, दा प्लस में आप लिखते हैं क्या, कंपैरेटिव डिग्री, है ना राजा। फिर कुछ लिखते हैं, फिर से दा लिखते हैं, और फिर से मोहन प्यारे क्या लिखी जाती है, कंपैरेटिव डिग्री। रिलेटिव कंपैरिजन है, दोनों चीजें साथ में घट रही बढ़ रही हैं, एक का कोई वजूद ही नहीं है। तो भाई साहब देखना यार, the more she gets the much she demands. क्यों भाई more she demands, many more most और मच मोर मोस्ट, तो यार कंपैरेटिव डिग्री चाहिए, मोर मच तो पॉजिटिव डिग्री है। तो तनिक हटा दें क्या इसको, बिल्कुल हटा दो भैया, बिल्कुल हटा दो। I will give you a lift if you will get late. भाई साहब ये क्या लिख दिया, late, late, L A T E, ये तो स्पेलिंग मिस्टेक, टाइपिंग मिस्टेक हो गई। मैं तुम्हें लिफ्ट दे दूंगा अगर तुम लेट हो जाओगे। तो भाई आपने पढ़ा है क्या, अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे हम। यार पहले तुम्हारा मिलना जरूरी है तभी जमाना छोड़ेंगे। हकीकत यह है फिर जमाने में रहने लायक बचेगा ही नहीं, इंसानियत से भरोसा ही उठ जाएगा, तो जमाना छोड़ना ही पड़ेगा। तो बेटा कहने का मीनिंग फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंस है, दो काम भविष्य में होने हैं, एक पहले होना है एक बाद में होना है। तो फर्स्ट कंडीशनल में आपने पढ़ा है ना, एक विल प्लस वी वन में जाता है और एक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में। फर्स्ट कंडीशनल के अंदर ही दो काम भविष्य में होने हैं, एक पहले एक बाद में। तो जो पहले होना है वो काम आप विल प्लस वी वन में ना लिख के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में लिखते हैं। पहले एक्शन में आप फ्यूचर वहां प्रेजेंट इंडेफिनिट से बताते हैं और दूसरे वाले में आप फ्यूचर इंडेफिनिट के साथ चलते हैं। तो कह रहे हैं I will give you a lift if you will get late. तो भाई साहब दो काम है, दोनों फ्यूचर के हैं। कह रहे हैं एक तो लिफ्ट दूंगा जब लेट हो जाएगा, तो पहले तो लेट होना पड़ेगा फिर ही क्या मिलेगी, लिफ्ट मिलेगी। I will give you lift दूसरा काम है, दूसरा काम विल प्लस वी वन में होना चाहिए, विल प्लस वी वन में है जी। If you will get late, तो बच्चे विल गेट लेट नहीं, simple V one present indefinite future बता देगी। I will give you a lift if you get late, मैं तुम्हें लिफ्ट दे दूंगा अगर तुम्हें क्या हो जाए, देरी हो जाए। लास्ट क्वेश्चन है जी आज का, लास्ट क्वेश्चन जल्दी से, शाबाश जल्दी से। लास्ट क्वेश्चन है जी आपका, he and not his friends were found guilty. अरे यार कितनी बार एडिटोरियल में पढ़ा है आपने, दो कोमा के बीच में फालतू इंफॉर्मेशन होती है, यहां भी कोमा यहां भी कोमा है। भाई साहब गिल्टी कौन है, ही या उसके दोस्त? तो यार ये जो एंड नोट है ना, ये तो उलझाने के लिए दे रखा है, ये तो एंड नोट जो है उलझाने के लिए दे रखा है। बेसिकली कहूं तो सेंटेंस में मेन सब्जेक्ट कौन है, ही है, गिल्टी भी कौन है जी, ही है। तो भाई साहब वर क्यों, he and not his friends was found guilty, subject verb का ही क्वेश्चन है। गिल्टी कौन है जी, गिल्टी ही है, उसके फ्रेंड्स नहीं है। तो कई बार ऐसा होता है एक सब्जेक्ट और फिर एंड नोट लगा के कुछ और लिख देता है पजल करने के लिए। आपको पता होना चाहिए एंड नोट का मीनिंग, ये तो सब्जेक्ट है ही नहीं, ये तो उस वर्ब का एक्शन रिसीव ही नहीं कर रहा, तो इसको हटा दो जी, मेन सब्जेक्ट ये, इसके अकॉर्डिंग क्या लगती है, वर्ब लगती है। तो आज के कुछ ये क्वेश्चंस थे जो हमने डिस्कस कर लिए। आज मेरा आना इसलिए हो गया क्योंकि आज कुलदीप सर किसी कारण से बाहर स्टक हो गए, आ रहे हैं बेसिकली बारिश के कारण लेट हो गए हैं। तो आज आपने ने कुछ क्वेश्चन डिस्कस कर लिए, कल आपकी क्लास सेम टाइम पर कुलदीप सर ही आपके साथ करने वाले हैं। कोई क्वेश्चन में डाउट हो तो वीडियो को दोबारा देखिएगा, पूछिएगा, एक जरूर एक्सप्लेन करेंगे। थैंक यू बच्चों।